हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, कौन सा तत्व सबसे कम सक्रिय होता है? इसका सही आंसर है सीसा सबसे कम सक्रिय होता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? इसका सही आंसर है संविधान सभा के प्रारूप समिति में कुल सात सदस्य थे। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा कोशिकीय अंगक कौन सा है? इसका सही आंसर है राइबोसोम सबसे छोटा कोशिकीय अंगक है। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी ने किसे दीवान ए रियासत नियुक्त किया था? इसका सही आंसर है अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक याकूब को दीवान ए रियासत नियुक्त किया था। अगला क्वेश्चन है, बेगम अख्तर गायन किस विधा से संबंध है? इसका सही आंसर है बेगम अख्तर गायन गजल गायकी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक मशाल किस पदार्थ से प्रज्वलित की जाती है? इसका सही आंसर है ओलंपिक मशाल सूर्य किरण से प्रज्वलित की जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में जिलों की कुल संख्या कितनी है? इसका सही आंसर है भारत में जिलों की कुल संख्या 640 है। अगला क्वेश्चन है, सल्तनत कालीन सुल्तानों के किसके शासनकाल में सर्वाधिक दास थे? इसका सही आंसर है सल्तनत कालीन सुल्तानों में फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में सर्वाधिक दास थे। अगला क्वेश्चन है, माइक पांडे किस क्षेत्र से संबंधित हैं? इसका सही आंसर है माइक पांडे वन्य जीव पर फिल्म निर्माण से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? इसका सही आंसर है पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से द्रव्यमान प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका सही आंसर है संविधान सभा के झंडा समिति के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। अगला क्वेश्चन है, लोहा एवं गंधक का मिश्रण कौन सा मिश्रण है?
इसका सही आंसर है लोहा एवं गंधक का मिश्रण असमांगी मिश्रण है। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने शिवाजी के विरुद्ध किसे दक्कन का सूबेदार बनाकर भेजा था? इसका सही आंसर है औरंगजेब ने शिवाजी के विरुद्ध शाइस्ता खां को दक्कन का सूबेदार बनाकर भेजा था। अगला क्वेश्चन है, यहूदी मैनुद्दीन किस वाद्य यंत्र के प्रमुख वादक थे? इसका सही आंसर है यहूदी मैनुद्दीन वायलिन के प्रमुख वादक थे। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के अपेक्षाकृत ठंडे भाग जिसका तापमान 1500 डिग्री सेल्सियस होता है क्या कहलाता है? इसका सही आंसर है सूर्य के अपेक्षाकृत ठंडे भाग जिसका तापमान 1500 डिग्री सेल्सियस होता है सौर कलंक कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सर्वप्रथम किस अंग का प्रत्यारोपण संभव हुआ? इसका सही आंसर है विश्व में सर्वप्रथम हृदय का प्रत्यारोपण संभव हुआ। अगला क्वेश्चन है, जनगणना की तर्ज पर मृत्यु गणना वाला पहला राज्य कौन सा है? इसका सही आंसर है जनगणना की तर्ज पर मृत्यु गणना वाला पहला राज्य कर्नाटक है। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह ने वसीयत लिखकर अपने पुत्रों को यह निर्देश दिया कि वे असद खां को वजीर बनाएं? इसका सही आंसर है औरंगजेब ने अपने पुत्रों को यह निर्देश किया कि वह असद खां को वजीर बनाए। अगला क्वेश्चन है, व्हिटनी ह्यूस्टन किस क्षेत्र से संबंधित है? इसका सही आंसर है व्हिटनी ह्यूस्टन पॉप गायकी से संबंधित हैं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी करें।